नमस्कार, मैं भाषा padtal duniya bhar ki में आपका स्वागत है। रूस और ukraine के बीच जो युद्ध चल रहा है उसे एक महीने से अधिक समय हो गया, आज इकतीसवां दिन है और हमें दिखाई दे रहा है कि लगातार जिस तरह से घटना बढ़ रही है, जो आपको नक्शा दिखाई दे रहा है कि किस तरह से युद्ध इस समय चल रहा है, किन इलाकों पर निशाना ज़्यादा है। लेकिन इसी बीच जो अहम घटनाक्रम है जिस पर आज हम चर्चा करेंगे कि अमरीकी राष्ट्रपति joe biden यूरोप की यात्रा पर हैं। तीन अहम बैठकें हुई हैं, नेटो की बैठक हुई, जी सेवन की बैठक हुई, यूरोपियन यूनियन की बैठक हुई। आखिर इन बैठकों से क्या निकालने की कोशिश है, रूस को किस तरह से किनारा करने के लिए पूरा का पूरा जो पश्चिमी प्रदेश है वह एक एकजुट हो रहा है, इस पर हम बात करेंगे prabir आपसे। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, padtal duniya bhar ki, देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। जिस तरह से उन्होंने एक पूरा यूरोप टूर किया है और पोलैंड तक पहुंचे हैं और लगातार रूस और रूस के ऊपर सैंक्शन की बात है, तो दरअसल अमरीकी राष्ट्रपति इन तमाम जो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स हैं इनके ज़रिए क्या हासिल करना चाह रहे हैं इस समय जो दृश्य चल रहा है उसमें?
देखिए, इसका, इस युद्ध का दो पहलू है। एक तो ukraine और रूस के बीच में जो तनाव रहा है, और ख़ास तौर से ईस्टर्न ukraine को लेके जो डोनबास रीजन है, जिसमें ज़्यादातर रूसी नस्ल या रूसी बोलने वाले लोग हैं, और ukraine की जो एक दृष्टिकोण रहा है, रूसी भाषा, रूसी एथनिसिटी और उसकी जो सब निशाने हैं उसको ख़त्म करने के लिए, रूस की रूसी भाषा सेकंड नेशनल लैंग्वेज था, वहाँ पर उसको उन्होंने निकाल दिया, स्कूलों में पढ़ाना कि वो बोल दिया कि नहीं हो सकता। तो लगातार वो जो कोशिशें रही है उस पर एक तनाव था, और ख़ास तौर से डोनबास रीजन वो अलग होना चाहते थे, पृथकता उनकी डिमांड थी, और अभी उसको रूस स्वीकार कर चुका है। तो एक तो ईस्टर्न ukraine लेकर ukraine की जो आइडेंटिटी है उसको लेके, जिसको ukraine मल्टीनेशनल राष्ट्र बने या एथनो नेशनलिस्ट राष्ट्र बने, इसका एक टकराव इसमें है। ये ukraine और रूस के बीच में तनाव की आधार है। दूसरा आधार जो है वो आप देखें कि अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप रूस के बारे में रवैया क्या रहा है, और जिस पर ख़ास तौर से अमेरिका का रवैया ये रहा है कि जो ईस्टर्न यूरोप में नेटो आए, वहाँ पर जो क्या कह सकते हैं उनकी नेटो शक्तियाँ, आर्म्स are आर्मी
वो अपना पूरा हस्तक्षेप करें, साइड में उन्होंने लगाया भी था।
वहाँ पर आर्म्ड इंटरवेंशन नहीं कहेंगे, पर आर्म्स की इंटरवेंशन बढ़ाए और उसमें मिसाइल्स की बैटरीज लगाएं, वहाँ पर अमेरिकी और नेटो फोर्सेस वहाँ पर एक्सरसाइजेस करें जो कि रूस की बॉर्डर के बॉर्डर पे है।
जी, प्रेजेंस बढ़ाए, हाँ, उसकी प्रेजेंस बढ़ाई उन्होंने
और अगर आप देखें तो बाल्टिक स्टेट्स पीटर्सबर्ग से करीब 200 150 किलोमीटर दूर है। अगर ukraine को देखें तो वो मॉस्को से करीब चार चार सौ पाँच सौ किलोमीटर दूरी पे है। अगर नेटो फोर्सेस वहाँ तक पहुँचते, ukraine तक पहुँचते हैं, तो उनका जो कहना था ये हमारे लिए ख़तरनाक है, क्योंकि ये आर्म्स जो आएंगे ये न्यूक्लियर आर्म्स भी हो सकते हैं और न्यूक्लियर आर्म्स हम हमारे इतने बॉर्डर्स के पास अगर आएंगे तो हमारे एक अस्तित्व के खतरा है। ये जो बात है ये अनोखी नहीं है, ये बहुत पुरानी बातें हैं, बहुत पहले से वो कह रहे हैं। पर ये खतरा इसीलिए बढ़ा है कि अगर आप देखें एंटी बैलिस्टिक मिसाइल ट्रीटी से अमेरिका हट गया करीब नब्बे के दशक में। इसके बाद ट्रंप के दौरान दो और ऐसे ट्रीटी से बाहर हो गया। एक intermediate range ballistic missile treaty थी जिसके ज़रिए वो अपने बैलिस्टिक मिसाइल्स को अगर नेटो देश उसको परमिट करता है, जैसे अभी रोमानिया पोलैंड में है, तो वो एकदम उनकी बॉर्डर के पास आ, आ सकते हैं। तो ये खतरा अगर ukraine में भी होता तो उनके लगता है कि उनके अस्तित्व स्ट्रेटेजिक आइडेंटिटी की नहीं, सिर्फ देश की खतरा है। और वो बहुत पहले से कहते आए कि हम उसको अलाउ नहीं करेंगे। और यही एक तनाव का वेस्टर्न यूरोप ने, नेटो जो कहे और अमेरिका के बीच में है। वेस्टर्न यूरोप पहले इन सब चीज़ों को खिलाफ हुआ करता था। इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल उनके वजह से हुआ था कि यूरोप में ऐसे मिसाइल्स न हो। पर russia की, सोवियत यूनियन की फॉल के बाद जब उनका टुकड़े टुकड़े हो गए, रूस ही बचा, तो रूस के साथ भी ये तनाव रहा है।
जब पतन हुआ। हम्म,
पर वेस्टर्न यूरोप की जो पहले की भूमिका थी इस वक्त नहीं रहा और वो लगता है स्ट्रेटेजिकली अपने आप को अमेरिका के सामने झुका दिया है पूरी तरह से। और इसीलिए इन सब चीज़ों की उनकी रिजर्वेशन रहते हुए भी उन्होंने कभी आवाज़ उठाना उस तरह से नहीं किया। इस वक्त अगर बाइडन के दौरा देखें तो उसमें रूस पे कैसे दबाव बनाया जा सकता है आर्थिक तौर पे, इकोनॉमिक सैंक्शंस के तौर पे, फाइनेंशियल सैंक्शंस के तौर पे, ये बातें कह रहे हैं। और दो और चीज़ें कह रहे हैं कि कैसे यूरोप अपने आप को रीआर्म कर सकता है। जर्मनी अपने आप को आर, वो आर्म्स बनाना या मिलिट्री उसकी ताकत बढ़ाना छोड़ दिया था, उसको कैसे फिर वो पुनर्स्थापित कर सकता है। और फ्रांस वगैरह तो खैर उन्होंने कहा
तो ये जो तीनों बैठकें हुई हैं जी सेवन की, यूरोपियन यूनियन की और नेटो की, तो ये क्या इसी संदर्भ में है कि रूस को किस तरह से रूस पे नकेल कसी जाए, उस पर सैंक्शंस और तगड़े किए जाएं, या कुछ और भी मकसद आपको लग रहा है?
अभी तक तो देखते हुए और कोई मकसद नज़र नहीं आ रहा है कि लग रहा है कि उन पर सैंक्शंस और भी दाया डाला जाए और इस सैंक्शंस के ज़रिए उनको घुटना टेक से बाध्य किया जाए, फोर्स करे कि घुटना टेके, यही उनका लक्ष्य है। और उनका जो कहना है कि रशिया में पुतिन अनपॉपुलर हो जाएगा तो उसको निकाल देंगे रूस के लोग, तो एक रेजिम चेंज की भी बातें आ रही है। कितना उसमें प्रोपेगेंडा के लिए है, कितना उनको खुद लगता है ये हो सकता है, वो अलग बात है।
जी।
पर जो खतरनाक जो चीज़ है कि अगर नेटो इस तरह से मिलिट्राइज करता है वेस्टर्न यूरोप को, तो टकराव का संभावना बढ़ता है, क्योंकि नेटो इस वक्त रूस के बॉर्डर में है और दो मिलिट्री ब्लॉक्स तो नहीं है, क्योंकि रूस इस वक्त मिलिट्री ब्लॉक्स नहीं है, मिलिट्री पावर है बहुत बड़ा, इस पर कोई दो राय नहीं है, और न्यूक्लियर आर्म्स उसके पास भी है। और इसको देखते हुए ये टकराव दुनिया के लिए अच्छा नहीं है। पर अगर इकोनॉमिक टकराव देखें तो उसका खतरनाक स्थिति इसलिए है कि रूस अभी भी दुनिया में जो हाइड्रोकार्बन सप्लाई, गैस और ऑयल की एक बहुत बड़ा सप्लायर है, करीब 8-10 परसेंट वो दुनिया को देता है। और 8-10 परसेंट नहीं, यूरोप को ख़ास तौर से एक बहुत बड़ा हिस्सा तेल और गैस का वहाँ से आता है।
जिसके बारे में अमेरिका कह रहा है कि आप चिंता मत करिए, हम आ जाएंगे सामने।
पचा पचास एक प्रतिशत का ज़्यादा हाइड्रोकार्बन्स इन देशों को रूस से आता है। बहुतों को तो 100 परसेंट, एटी परसेंट, नाइन्टी परसेंट तक आता है कि जो मुख्य फ्रांस, जर्मनी अगर देखे, इटली देखे, स्पेन देखे, तो इनका 50 परसेंट से ज़्यादा वहाँ से आता है, रूस से आता है। वो अगर बंद हो जाएगा तो अभी जो ऑयल विशेषज्ञों का कहना है कि वो एक दो साल में उसको पूर्ति कोई नहीं कर सकता।
मैं आपका ध्यान भारत की तरफ लाती हूँ। भारत में भी nitin gadhkari का जो बयान आया है, जो मंत्री हैं, कि इसकी वजह से कीमतें बहुत बढ़ रही हैं। वहीं हमें ये भी दिखाई दे रहा है कि अमेरिकी जो पूरी मशीनरी है वो भारत को भी पर दबाव डाल रही है कि वो रूस पे स्टैंड अपना स्पष्ट करे और ढुलमुल रवैया ना करे। लगातार बयान आ रहे हैं पिछले एक हफ्ते से तो बहुत ज़्यादा।
देखिए, साफ है कि हमारे अस्तित्व, अगर तेल बंद हो जाता है तो हमारा अस्तित्व भी खतरे में होगा, क्योंकि यहाँ पर तब बहुत सारे चीज़ें, ख़ास तौर से हमारे जो इंटरनल ट्रांसपोर्ट है डीजल पे चलती है बहुत हद तक। तो ट्रेन तो है ही, पर बहुत ज़्यादा आपका फ्रेट जो है वो डीजल से चलता है, तो ट्रक्स वगैरह भी उसकी चलना बंद हो जाएगी, तेल नहीं होगा तो राशन करनी पड़ेगी। तो ये तेल के लिए हम साफ-साफ कह चुके हैं, हिंदुस्तान साफ-साफ कह चुका है कि हम इसको नहीं मानेंगे। अगर आप खरीद सकते हो, यूरोप खरीद सकता है, वेस्टर्न यूरोप अभी भी खरीद रहा है, तो हम क्यों नहीं खरीदेंगे।
और उसको जो सैंक्शंस है, अगर डॉलर में हम नहीं खरीदते तो हम पर सैंक्शन नहीं लागू होता। तो वो उन्होंने कहा कि हम डॉलर में नहीं खरीदेंगे, तो यूरोस में खरीद सकते हैं। और यूरोस अभी भी यूरोप जो कह रहा है कि यूरोस में इंडिया अगर खरीदेगी उस पर कोई सैंक्शन नहीं है। तो तो एक तो सैंक्शंस की बात है, दाम कितना होगा। तो इस वक्त रूस जिस दाम से हमें बेचेगा लगता है हमारे लिए फ़ायदा है, क्योंकि नहीं तो इस वक्त ओपन मार्केट में 100 डॉलर से ज़्यादा है एक बैरल का। और जो कह रहे हैं ऑयल ट्रेडर्स, वो कह रहे हैं कि ये डेढ़ सौ दो सौ तक पहुंच सकता है और तीन चार महीने में। तो इस हालात को देखते हुए हमारा एक तो तेल के बारे में है, और मत भूलिएगा हमारा फर्टिलाइज़र्स वहाँ से आता है, तो हमारा फर्टिलाइज़र भी हमारे लिए बहुत अहमियत रखता है। तो इसीलिए हमको कहना बड़ा आसान है कि आप मत करिए, पर वो खुद तो वो करने के लिए नहीं, वो तो भरपाई करने की बात नहीं करे, आप मत, आप मत करिए, खरीदिए।
हम भरपाई कर देंगे, जैसे
और भरपाई की तो उन्होंने कहा है कि हम दे दें, यूरोप के बारे में कह रहे हैं, और किसी के बारे में उन्होंने भरपाई की बात नहीं कही। और ये जो कह रहे हैं आप करिए, पर यूरोप का अभी भी छूट है तेल खरीदने का। यूरोप में रूस ने कहा है, पुतिन ने कहा है, हम उनको रूबल में भेजेंगे क्योंकि अनफ्रेंडली देश है। और रूबल के भेज बेचने का मतलब क्या है कि उनसे सैंक्शंस रशियन बैंक से हटाने की बात करनी पड़ेगी। और यही उनका लक्ष्य है, लग रहा है कि आप अगर हम पर सैंक्शंस हटा थोपते हो तो आपको रूबल्स पे ख़रीदना पड़ेगा गैस या तेल, और इसके लिए हमारी बैंकों पे जो सैंक्शन आपने लगाया उसको शायद उसको हटाना पड़ेगा। किसको किसी ने कहा है एक काउंटर सैंक्शन है, यू स्मिथ करके एक इकोनॉमिक फाइनेंशियल एनालिस्ट है, उन्होंने ये कहा है कि ये लगता है काउंटर सैंक्शन स्ट्रेटेजी है पुतिन की, रूस की तरफ से।
रूस की तरफ से, पुतिन की तरफ से। इसी बीच जो खबरें आ रही हैं, जो नक्शा भी हमें दिखाई दे रहा है, उसमें किस किन किन इलाकों पर हमला है, कैसे है, किस तरह से रूस बढ़ रहा है, किन इलाकों को उसने केंद्रित कर रखा है। इसके बीच जो खबरें हैं, खबरें ये बता रही हैं कि वो अपनी स्ट्रैटेजी चेंज कर रहा है रूस, और वो ईस्टर्न ukraine जो पहले से, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, जहाँ पर रूसी भाषी लोग हैं ज़्यादा, उसे मुक्त कराने पर उसका फोकस है, और बाकी जगहों से वो पीछे आ रहा है या वो उसकी स्ट्रैटेजी का अब उतना बड़ा हिस्सा नहीं होंगे जैसे पहले थे कि वो दो तीन तरफ से उस पर हमला कर रहा था। क्या ये जो खबरें हैं, इनको कैसे देखें?
देखिए देखिए ये तो ये तो कहते हैं फॉग ऑफ वॉर जिसे कहते हैं कि एकदम धुआंसा है लोगों के नज़र में, पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है। पर अगर पहले से देखें कहाँ पर उन्होंने स्ट्राइक्स किया है तो उनकी मुख्य मिलिट्री एक्शन रहा है ईस्टर्न ukraine पे और कीव को एनसर्कल करने में। कीव को उन्होंने एनसर्कल किया है, कीव पर अभी भी कोई उस तरह का हमला नज़र नहीं आता है।
क्योंकि अभी भी न्यूज़ वीक का एक रिपोर्ट है कि उनके डिफेंस एनालिस्ट की एक बयान है जो कि उन्होंने कहा नाम नहीं दिया पर उन्होंने लीक किया है। और लीक तभी करते कि डिफेंस डिपार्टमेंट में कुछ लोग चिंतित है कि इस तरह से गलत एक खबर बाहर फैलती है तो ये कहा जाएगा रूस हार रही है, तो शायद इसके वजह लोग डिमांड करेंगे कि नहीं नहीं नो फ्लाई जोन कर दे और जंग हो जाए, जंग में दुनिया विध्वस्त हो जाएगी कि दोनों के पास नाभिकीय अस्त्र है, न्यूक्लियर वेपन्स है। तो इसीलिए डिफेंस डिपार्टमेंट में कहा, उनका जो लीक है वो कह रहा है, न्यूज़ वीक, हमारी कोई अखबार नहीं, रूस की अखबार नहीं, ये कह रहा है कि अगर हम देखें तो वेस्टर्न यूक्रेन में मिलिट्री टारगेट्स को इन्होंने अटैक किया रूस ने, और वो भी मिसाइल से या एयरक्राफ्ट से, मोस्टली मिसाइल अटैक्स किया है। उन्होंने आर्म्ड अटैक्स सिविलियन टारगेट्स पे करने की कोशिश नहीं की। और किएव में उन्होंने कहा कि 60 से नीचे सिर्फ बिल्डिंग्स अफेक्टेड हुए हैं। अगर देखें तो 24 दिन, इस खबर जब निकला था 24 दिन हुआ था, 24 दिन में इन्होंने जितना सॉर्टीज़ किया है और जितना आर्म्स बॉम्ब बमबारी किया है वो इराक में, बहुत पहले की बात है, इराक में एक दिन में अमेरिका उससे ज़्यादा किया था। उनके खबर है, हमारी खबर नहीं है ये। तो ये देखते हुए पहले भी वेस्टर्न यूक्रेन पे उस तरह कोई निशाना नहीं था। किएव को एनसर्कल करने का मतलब यूक्रेन का वेस्टर्न पोर्शन में जो मिलिट्री है उसको टाई डाउन करने के लिए, ताकि वो इस वहीं पर रहे ना आए।
मतलब वो वहीं पर वहीं पर रहें, ईस्टर्न साइड में ना आए।
तो एक तो उसका उद्देश्य वो भी समझ सकते हैं कि उनके दूसरे जो इरादे हैं कि वेस्टर्न यूक्रेन से वो फोर्सेस ट्रांसफ़र न कर पाए, ये है क्योंकि किएव लेना उनके लिए बहुत भारी पड़ेगा, उनको मालूम है ये। और उनके ईस्टर्न यूक्रेन में उनका डॉनबास पहले भी कह चुके हैं, डॉनबास रीजन को मुक्त कराने का, और उनको रिकग्नाइज भी कर चुके हैं। तो ईस्टर्न यूक्रेन का मतलब नीपर नदी के उस पार, उसका इरादा क्या रूस का है इस वक्त साफ नहीं है, पर यह बात तो ज़रूर है कि मिलिटरीली वहाँ पर यूक्रेन फोर्सेस को विध्वस्त करने की लगता है उनकी स्ट्रैटेजी रहा है। और जहाँ तक हमें देखने को मिल रहा है, अगर आप मैप देखें तो वहाँ आप देखेंगे कि वहाँ पर ईस्टर्न यूक्रेन की जो मिलिट्री फोर्सेस है धीरे धीरे उनको विध्वस्त करना, उनको सराउंड करने की शायद प्रक्रिया इस वक्त चल रही है। और उनकी भी जो रिपोर्ट्स हमारे पास आ रहे हैं, लगता है कि इरादा यही है। तो इसीलिए रूस अगर इस वक्त कहता है कि ईस्टर्न यूक्रेन को डिमिलिटराइज करके एक समझौता हो सकता है और नेटो यूक्रेन ज्वाइन ना करे और नाभिकीय अस्त्र और मिसाइल्स जो है वो यूक्रेन में ना पहुंचे, अगर ये बात होती है तो शायद एक बेसिस है पीस का। पर जब तक उनकी मिलिट्री टारगेट ईस्टर्न यूक्रेन में पूरी नहीं होगी, वो लगता है अभी भी बाकी है, तब तक लगता है शांति की संभावना कम है। और ज़ेलेंस्की अभी भी एक तो एक और तो कहें कि नेटो हम ज्वाइन नहीं, शांति होना चाहिए, ये है वो है, उसके साथ ये भी कह कह रहे हैं कि नेटो आके यहाँ पर नो फ्लाई जोन लगाए, हमारे यहाँ पर आर्म्स और भेजे, तो हमारे पास और भी सेनाएं आए दूसरे मुल्कों से।
अपील तो कर रहे हैं कि हाँ। फ्लाई जोन कर दे
ये जो कहने की बात है, इस पर एक दो दो तरह की बातें भी आ रही है। और जब तक डिटेल्स बैक रूम नेगोशिएशंस जो आपका बेलारूस में, बेलारूस की बॉर्डर में चल रहा है यूक्रेन और रूस के बीच में, वहाँ पर एक क्या कहते हैं पीस एग्रीमेंट, वो पंद्रह सूची एक पीस एग्रीमेंट के काफ़ी करीब पहुँच चुके थे, करीब पाँच सात दिन पहले फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्टिंग थी। वो जब तक सॉलिड नहीं हो जाता है तब तक ज़ेलेंस्की पुतिन की मुलाकात नहीं हो संभावना है, क्योंकि मुलाकात इस लेवल पे होने का मतलब है 99% आपका एग्रीमेंट हो चुका है, तभी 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 ये होता है।
और युद्ध विराम की स्थिति आप बनाते हैं।
लगता है अभी भी उसकी देर है, इसीलिए कि जब तक मारियापोल को पूरी तरह से एजॉव बटालियन जो फैशिस्ट उनके नज़रिए में और नहीं सिर्फ दुनिया के नज़रिए में नाज़ी फोर्सेस है, वहाँ पर उसको कम्प्लीटली वो विध्वस्त ना करके मारियापोल को कैप्चर ना करे, और जब तक ईस्टर्न यूक्रेन में यूक्रेन की मूल जो आर्मी शक्ति है, बहुत बड़ा हिस्सा यूक्रेन की आर्मी की वहाँ पर है, क्यों है ये भी सवाल है। तो जब तक वो विध्वस्त नहीं करते, वो लगता है वो इस, इस शांति की तरफ वो नहीं बढ़ेंगे, मुझे ये लगता है। अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ है, मैं तो ये कहूँगा जंग कभी भी अच्छी नहीं है। क्या ये जंग अब संभावी था? नहीं। पर क्या सिर्फ रूस की यह गलती है, अमेरिका और नेटो की कोई गलती नहीं है, यूक्रेन की कोई गलती नहीं है, ये मानने के लिए मैं तैयार नहीं हूँ। मुझे साफ लगता है कि जो लगातार नेटो की ईस्टवर्ड मार्च रहा है, वो अगर अमेरिका और नेटो शक्तियाँ इसको नहीं मानते तब तक के जंग का संभावना बनी रहेगी। और दुनिया के लिए सवाल है कि सिर्फ यूक्रेन, रूस, अमेरिका की बात नहीं, हमारी अस्तित्व की भी सवाल है। वो आवाज़ शांति के लिए दुनिया से उठती दिखती नहीं है, और हम ऐसे मुल्क जो है, हिंदुस्तान हो चाहे दूसरे मुल्क हैं, सब एक हिसाब से इस सवाल से पीछे हट के सिर्फ अपनी बात कह रहे हैं। जब तक ये चीज़ सामने नहीं आएगा, जो कहते हैं कि इंटरनेशनल ओपिनियन सामने नहीं आएगा, ये जंग शायद बंद नहीं होगा। और इंटरनेशनल ओपिनियन वेस्टर्न ओपिनियन नहीं है।
तो एक बात तो बहुत साफ है prabir, जो आपने भी कहा कि यह युद्ध टाला जा सकता था, युद्ध कभी भी किसी भी सूरत में भला नहीं है, और युद्ध को जो चलाने वाली ताकतें हैं या तनाव को बढ़ाने वाली ताकतें हैं वो निश्चित तौर पे हमें सक्रिय दिखाई दे रही हैं आज की तारीख में भी। आ, भला ये है कि पीस टॉक और जो पंद्रह सूत्री मांगे आ रही हैं सामने या जो कार्यक्रम सामने आ रहा है उस पर भी लगातार बात चल रही है, वो प्लेटफॉर्म भी या वो दरवाज़ा रुका नहीं है शायद, ये एक भला है।
बहुत अहम है कि किस तरह से हम यह जो तनाव चल रहा है, यह युद्ध चल रहा है, इसे देखें और इसके पीछे और सामने की जो ताकतें हैं वह क्या खेल कर रही हैं, जो बैठकें हो रही हैं, उन बैठकों का मूल क्या है, मकसद क्या है, इस पर निगाह बनाए रखिए। हमारे साथ देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, padtal duniya bhar ki। शुक्रिया।